Hello guys, welcome to my YouTube channel inspiring trending Gyan. So दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमारे पास है Realme 12 plus mobile phone. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप इस फोन में OTG Connection को कैसे enable कर सकते हैं। दोस्तों आप अपने इस फोन में कोई भी OTG को लगाते हैं तो दोस्तों वो यहाँ पर कनेक्ट नहीं होती है। तो दोस्तों आप इस सेटिंग को ऑन कैसे करेंगे? इस सेटिंग को ऑन करने के लिए आप अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लीजिए। ऊपर की ओर हल्का सा स्क्रॉल कीजिए, आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है एडिशनल सेटिंग, आप इस पर क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर ऊपर की ओर हल्का सा स्क्रॉल करना है और आपको यहाँ पर OTG Connection का एक फीचर्स देखने को मिलेगा, आप इसको यहाँ से enable कर दीजिए। अब दोस्तों आप यहाँ पर 10 मिनट से पहले कोई भी OTG लगाते हैं तो आपकी OTG Connection यहाँ पर ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाती है। अगर दोस्तों आप इस फोन में 10 मिनट तक कोई भी OTG नहीं लगाते हैं तो आपका ये OTG Connection अपने आप ही डिसेबल हो जाएगा। आपको दोबारा फिर से इसी प्रकार से इसको enable करना होगा। दोस्तों आप भी इसी प्रकार से Realme 12 plus mobile phone में OTG Connection को enable करा सकते हैं। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दें।